Hello friend, welcome to my channel. Collar वाला neck design बनाने के लिए सबसे पहले हम बकरम लेंगे। बकरम को बीच में से फोल्ड करके तीन इंच की चौड़ाई पे और आठ इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे। इन दोनों टिक को स्केल की सहायता से लाइन अप करना है। फिर यहाँ पर हम तीन इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे। फिर तीन इंच की चौड़ाई पे ये देखिए ऐसे लाइन अप करेंगे। यहाँ पर हमें दो इंच की लंबाई पे टिक लगानी है और ये देखिए ऐसे इसे हम लाइन अप करेंगे। अब हम बकरम को ऐसे घुमाएँगे और जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में स्केल की चौड़ाई के बराबर हमें ऐसे लाइन अप कर लेना है। ये बहुत ही इजी तरीका है कॉलर वाला neck design बनाने का। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ से बकरम को कट करने के बाद अब ये वाली लाइन को कट करना है। फिर हम ये वाली लाइन को कट कर लेंगे। इस तरीके से डिजाइन को कट करने के बाद अब हम इस डिजाइन को इस्त्री की सहायता से कपड़े पे ऐसे चिपका लेंगे। ये देखिए हमने कपड़े पे चिपका लिया है। यहाँ कोने की साइड से हमें कपड़े को हल्का हल्का कट कर लेना है। अब जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हमें सिलाई चला लेनी है। सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। धागे को कट करेंगे और सूट का कपड़ा लेंगे। तो ये रहा सूट का कपड़ा। सूट के कपड़े में गले की डिजाइन को हम ऐसे लगाकर बीच में सीधी सिलाई चलाएंगे। यहाँ से धागे को कट कर लेना है। फिर जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम धागे को कट करेंगे और सिलाई के हल्के से बगल में हमें एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेना है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। यहाँ कोने की साइड से हल्का हल्का कपड़े को कट कर लेंगे। अब हम सूट के कपड़े को उल्टा करेंगे और बकरम को फोल्ड करके सीधा करेंगे। जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें अच्छे से सीधा करके डिजाइन को इस्त्री कर लेना है, जिससे हमारा डिजाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। आगे की साइड से डिजाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आई है। अब जो हमारा सूट का पीछे की साइड का पल्ला है वो लेंगे। ये देखिए इन दोनों पल्ले को ऐसे ज्वाइंट करना है शोल्डर की साइड से। दोनों कपड़े को ज्वाइंट करके ऐसे सिलाई चला लेंगे।
अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद कपड़े को ओपन करेंगे ऐसे और यहाँ शोल्डर की साइड में ऊपर की साइड से ये देखिए ऐसे सिलाई चला लेंगे। अब हम धागे को कट करेंगे। तो ये देखिए दोनों कपड़े को हमने अच्छे से ज्वाइंट कर लिया है। इस लाइन को तैयार करने के बाद हम एक लंबा सा बकरम कपड़े पे चिपका लेंगे। बकरम की लंबाई कितनी है नाप लेते हैं। लंबाई 18 इंच है और इसकी चौड़ाई साढ़े आठ इंच है। ये देखिए हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर साढ़े सात इंच की चौड़ाई पे ऐसे टिक लगाएँगे। चौड़ाई पे टिक लगाने के बाद ये देखिए हम तिरछी में ऐसे लाइन अप करेंगे और इस लाइन को हम कट कर लेंगे। अब हम कपड़े को ओपन करके ऐसे फोल्ड करेंगे और ये देखिए यहाँ किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। कपड़े के दूसरे साइड में भी सिलाई चला लेंगे। हमने दोनों साइड में सिलाई चला ली है। अब हम इस कपड़े को फोल्ड करके सीधा करेंगे। इसके नोकीले से पार्ट को प्रॉपर शेप में सीधा करने के लिए हम कोई भी नोकीली चीज़ की सहायता से ऐसे सीधा कर लेंगे। दोनों साइड से अच्छे से सीधा कर लेना है। अब हम इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए कपड़े को अच्छे से इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने के बाद यहाँ से सीधी सिलाई चलानी है। अब हम धागे को कट करेंगे और जिस शेप में हमारा ये कपड़ा है, बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला देनी है। सिलाई चलाते हुए ये लाइन कंप्लीट हुई। अब जो हमारा सूट का कपड़ा है, उसमें हम इस कपड़े को ज्वाइंट करेंगे। कॉलर का शेप देने के लिए हम इस कपड़े को डिजाइन में यहाँ पर ऐसे ज्वाइंट करेंगे। तो फ्रेंड, हमने शर्ट वाला कॉलर इस डिजाइन में बनाया है, जो कि बहुत ही सुंदर लगेगा इस पैटर्न के साथ। अगर आपको हमारी ये सिंपल सी ट्रिक पसंद आए कॉलर वाला neck design बनाने का, तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए, हमने कॉलर को डिजाइन में ज्वाइंट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब ये देखिए, अब हम कॉलर को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए ऐसे फोल्ड करेंगे। ऐसे फोल्ड करने के बाद हम इसे अच्छे से इस्त्री कर लेंगे, जिससे हमारा कॉलर परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। अब हमें डिजाइन में बटन लगाना है, तो उसके लिए हमने शर्ट का बटन लिया है। शर्ट के बटन को कपड़े में ऐसे फोल्ड करके धागे की मदद से कपड़े को लॉक कर देंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके ये देखिए डिजाइन में यहाँ पर तीन बटन लगा लेंगे। तीन बटन लगाने के बाद जब आप इस डिजाइन को फिटिंग साइज देकर पहनेंगी तो ये देखिए हमारे डिजाइन का फाइनल लुक, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है। आपको ये डिजाइन कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.